जब भी हम पबजी, BGMI या फिर कोई भी और गेम खेलते हैं तो प्रॉपर एम या प्रॉपर मूवमेंट करने के लिए एक स्मूथ screenslide बहुत ज़रूरी हो जाता है। अगर हमारा screenslide स्मूथ नहीं है तो हमारा एम बिल्कुल चोक होने ही वाला है। अगर आपका screenslide स्मूथ नहीं होगा तो आपको जहाँ जाना है आप वहाँ पहुँच नहीं पाओगे और जहाँ पे एम करना है वहाँ कर नहीं पाओगे। सो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, तो इसके ऊपर डिस्कस करना तो बनता ही है। देखो अब आप कितना भी अच्छा joystick कर लो या फिर लेआउट कर लो, अगर आपका screenslide स्मूथ नहीं है तो आप प्रॉपर खेल ही नहीं पाओगे। अब लेआउट से याद आया, अगर आपको एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए लेआउट या joystick के ऊपर तो कमेंट करो लेआउट या joystick. अगर मुझे 20 या 20 से ज़्यादा कमेंट आते हैं तो मैं इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो लाने की ट्राई जरूर करूंगा। So let's get back to the topic. So जब भी हम नॉर्मली ऐसे joystick यूज करने का ट्राई करते हैं तो हमारी joystick अटक जाती है या हमारी फिंगर अटक जाती है। तो screenslide स्मूथ करने के लिए जो है हम ये तीन इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करते हैं। तो आओ इन तीनों के ऊपर डिटेल में बात करते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो यूज होता है वो है Powder. तो चलो इसको डिकोड करते हैं पहले हम। तो चलो Powder के तुम्हें एडवांटेजेस बता देता हूँ पहले क्या क्या है। तो जब भी हम स्मूथ स्क्रीन करने के लिए जो है तो Powder अप्लाई करते हैं तब डिपेंडिंग अपॉन पोर्शन हमारी जो स्क्रीन होती है और हमारा जो थंब होता है उसके बीच में एक थिन सी डॉटेड लेयर बन जाती है Powder की। अब जो है तो Powder के पार्टिकल स्मूथ और राउंडेड होते हैं, तो यहाँ पे हमारी स्क्रीन जो है तो काफी हद तक स्मूथ हो जाती है, जिससे जो है तो हमें एक अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है स्मूथ स्क्रीन का। अब मैं यहाँ पे आपको कुछ पॉइंट बता देता हूँ जिससे जो है तो हम इसको दूसरी चीजों के साथ भी कंपेयर कर सकते हैं। तो जैसे हमने डिस्कस किया कि हमारी स्मूथ जो है तो स्क्रीन हो जाती है Powder अप्लाई करने से। अब Powder यूज करने में हमारा एक और फायदा है कि हम जो है तो फील कर पाते हैं हमारी स्क्रीन को, जिससे जो है तो हमें एक्यूरेटली पता होता है कि हमारी फिंगर यहाँ पे टच हुई है या नहीं हुई है। ये इसका और एक एडवांटेज है। अब डिवाइस फ्रेंडली की बात कर लेते हैं, क्या Powder हमारे मोबाइल के लिए वगैरह सेफ है? तो इसका आंसर है बड़ा वाला नो, क्योंकि Powder के छोटे छोटे पार्टिकल हमारे डिवाइस के अंदर चले जाते हैं, जिससे हमारा डिवाइस जो है तो अच्छा नहीं रहता है, क्योंकि हमारा स्पीकर में भी ये जो है तो डस्ट चली जाती है और कई बार माइक्रोफोन में भी जाने की वजह से माइक्रोफोन भी बिगड़ सकता है। तो अगर आपने इतना पैसा फूका है आपके डिवाइस में तो आप बिल्कुल मैं इसको रिकमेंड नहीं करूंगा आपको। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सेम स्लाइड के ऊपर, मतलब बेसिकली सेम सेंसिटिविटी। अब depending upon the portion size अपन ने जो पोर्शन यूज किया है Powder का, तो हमें हमारी स्पीड जो है तो कम ज़्यादा करनी होती है, क्योंकि हमारी थंब कभी ज़्यादा फिसलती है कभी कम फिसलती है। अब क्योंकि हमें depending upon the portion size अपन ने जो यूज़ किया है उसके ऊपर अपने थंब की मूवमेंट हमें डिसाइड करनी पड़ती है, तो इससे जो है तो सेम स्लाइड बार बार आ नहीं पाता है। अब इसके बाद हमारा पॉइंट आता है टच कंपैटिबिलिटी। अब इसका आंसर बेसिकली यस ही आने वाला है, क्योंकि जैसे मैंने आपको पहले ही बताया हमारे थंब के और स्क्रीन के बीच में एक डॉटेड लेयर बन जाती है थिन सी, तो हमें इसमें जो है तो टच कंपैटिबिलिटी अच्छी मिलती है। इसके बाद में हमारा पॉइंट आता है रीअप्लाइंग का। तो यस गाइस, इसको बार बार हमें रीअप्लाई करते रहना पड़ता है जब जब हमें ऐसा फील हो कि हमारी सेंसिटिविटी थोड़ी सी कम आ रही है, तो ये वाला पॉइंट हम इसको नहीं देंगे। अब इसके बाद हमारा लास्ट पॉइंट है स्वेट फ्रेंडली। तो हाँ गाइस, जब भी हम गेम खेलते हैं हमारे हाथों में जो है तो कभी कभी पसीना आ जाता है, जिससे जो है तो स्वेट फ्रेंडली नहीं हो जाता है हमारे लिए ऑप्शन, क्योंकि जब भी हमारे हाथ में पसीना आता है तो Powder जो है तो पसीने के साथ रिएक्ट करता है और Powder जो है तो स्टिकी हो जाता है, जिससे जो है तो हमें फिर से स्क्रीन को साफ करना पड़ता है और फिर से Powder अप्लाई करना होता है। अब आता है हमारा लास्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है स्पॉटिंग में दिक्कत। तो हाँ गाइस, स्पॉटिंग में हमें दिक्कत होती है Powder यूज करने से, क्योंकि दूर के बंदे जो है तो हमें ब्लैक स्पॉट में दिखते हैं और हमारा जो Powder है वो भी हमें ब्लैक स्पॉट में ही हमारे स्क्रीन के ऊपर जो है तो दिखता है, तो ये स्पॉटिंग फ्रेंडली तो बिल्कुल भी नहीं है। अब हम जाते हैं हमारे sleeves.
की तरफ। अब हम अगर sleeves की बात करें तो ये हमारे स्क्रीन के ऊपर बहुत स्मूथ हो जाते हैं, तो डेफिनेटली हमें इससे स्मूथ स्क्रीन जो है तो प्रोवाइड हो जाती है। तो ये वाला पॉइंट तो हम इसको इजीली दे सकते हैं। इसके बाद में हमारा जो पॉइंट आता है वो फील द स्क्रीन का, क्योंकि हमारे थंब और स्क्रीन के बीच में जो है तो एक क्लोथिंग की लेयर बन जाती है, तो हम फील नहीं कर पाते हमारी स्क्रीन, जिससे जो है तो हमें ठीक से पता नहीं चलता है कि हमारा फिंगर वहाँ पे टच हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये वाला पॉइंट हम इसको नहीं दे सकते हैं। अब इसके बाद हमारा पॉइंट आता है डिवाइस फ्रेंडली। जी हाँ गाइस, ये बिल्कुल डिवाइस फ्रेंडली प्रोडक्ट है। ये आपके डिवाइस को बिल्कुल डैमेज नहीं करता है, क्योंकि ऑब्वियसली आपने इसको जो है तो अंगूठों में पहना हुआ है। तो ये वाला पॉइंट तो इसको डेफिनेटली जाएगा। अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है सेम Slide वाला। तो हाँ गाइस, जब भी आप न्यू न्यू ट्राई करोगे तो आपको बहुत सारा स्मूथ लगेगा स्क्रीन से और आप ठीक से खेल नहीं पाओगे। बट जैसे ही आप वन वीक हो जाता है आपको आपको इसकी आदत हो जाएगी और बाद में जब भी आप इसको जो है तो पहन के खेलोगे तो आपको सेम सेंसिटिविटी के साथ सेम Slide एक्सपीरियंस ही मिलेगा। तो आपको बार बार आपका जो है तो मूवमेंट स्पीड बदलने की जरूरत है नहीं, तो इससे आपकी मसल मेमोरी जो है तो इंक्रीज हो जाएगी। अब बारी आती है हमारे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जो है तो डिवाइस कंपेटिबिलिटी। तो गाइस अगर आपने आपके स्क्रीन के ऊपर कोई भी गोरिल्ला ग्लास वगैरह नहीं लगा रखा है तो बिल्कुल जो है तो ये आपके डिवाइस के साथ कंपेटेबल हो जाएगा। बट अगर आप आईफोन यूजर हो और आपने जो है आपके स्क्रीन के ऊपर जो है तो अलग से गार्ड लगाया हुआ है तो मे बी आपको यहाँ पे शायद थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, क्योंकि आईफोन की जो स्क्रीन होती है वो ज़्यादा सेंसिटिव होती नहीं है। बट मोस्टली एंड्रॉइड के साथ ऐसी दिक्कत आपको देखने नहीं मिलेगी, तो आप इसको एंड्रॉइड के साथ तो इजीली यूज कर सकते ही हो। तो ये वाला पॉइंट हम इसको दे देंगे। इसके बाद जो हमारा पॉइंट आता है वो री अप्लाई का आता है, तो आप इसको बार बार अप्लाई नहीं करना पड़ेगा आपको, तो ये वाला पॉइंट भी इसी को जाता है। अब इसके बाद हमारा पॉइंट आता है स्वेट फ्रेंडली वाला। तो हाँ गाइस, ये बिल्कुल स्वेट फ्रेंडली प्रोडक्ट है, आप इसको कितना भी आपको पसीना है आप यूज कर सकते ही हो। तो ये वाला पॉइंट भी हम इसी को दे देंगे। तो इसके बाद में हमारा पॉइंट आता है स्पॉटिंग फ्रेंडली। अब ऑब्वियसली गाइस आपने थंब के ऊपर लगाया हुआ, आपकी स्क्रीन के ऊपर तो कुछ रहेगा नहीं, तो आप इजीली बंदे स्पॉट कर पाओगे। तो ये वाला पॉइंट भी हम इसको दे देंगे। अब जो हमारा नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है oil. तो तुमने काफी स्पोर्ट्स प्लेयर को ये oil यूज करते देखा ही होगा, तो इससे स्मूथ स्क्रीन आपकी डेफिनेटली हो ही जाएगी। बट इसमें एक दिक्कत है कि आपका थोड़ा सा चिपचिपापन आपका रहेगा ही, तो काइंड ऑफ येस और नो में इसको हम कंसिडर कर सकते हैं। अब इसमें हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है फील द स्क्रीन. तो हाँ गाइस, आप बिल्कुल फील कर पाओगे आपकी स्क्रीन कि जब आप ये अप्लाई करते हो तो आपके थंब के और स्क्रीन के बीच में जो है तो एक थिन सी लेयर बन जाती है oil की, तो आप डेफिनेटली फील कर पाओगे। अब आता है हमारा पॉइंट डिवाइस फ्रेंडली वाला। अगर आप इसको लो पोर्शन में जो तो आपके सिर्फ थंब पे लगाते हो और फिर यूज करते हो तो ये इतना हम आपकी डिवाइस को पहुंचाएगा नहीं, बट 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 सिर्फ अगर आप स्क्रीन गार्ड के साथ इसको यूज कर रहे हो। अब इसके बाद हमारा पॉइंट आता है सेम Slide वाला या सेम सेंसिटिविटी वाला। तो नहीं गाइस, हम ये वाला पॉइंट इसको नहीं दे सकते क्योंकि ये जो है तो हमने पहले डिस्कस किया है। Depending on the portion of the oil we used में हमारा थंब का मूवमेंट उससे कम ज्यादा करना पड़ सकता है। इसके बाद हमारा पॉइंट आता है डिवाइस कंपेटिबिलिटी। तो ऑब्वियसली गाइस ये आपकी डिवाइस के साथ कंपेटेबल होगा ही, तो ये वाला पॉइंट हमें ज्यादा डिस्कस करने की जरूरत है नहीं। तो इसके बाद हमारा पॉइंट आता है री अप्लाई का। तो हाँ गाइस, पसीना वगैरह आने के बाद हमें इसको फिर से रीअप्लाई अप्लाई करना पड़ेगा, फिर कहीं आप और टच करोगे तो आपके हाथ थंब से जो है oil गायब हो जाएगा और आपको फिर से री अप्लाई करना होगा। तो ये वाला पॉइंट हम इसको नहीं देंगे। तो नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा स्वेट फ्रेंडली। तो जैसा कि आपको ऑब्वियसली पता है कि पानी और oil जो है तो साथ में रह नहीं सकते, तो ये तो स्वेट फ्रेंडली बिल्कुल नहीं हुआ, ये वाला पॉइंट हम इसको नहीं देंगे। अब गाइस हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है स्पॉटिंग फ्रेंडली वाला। अब गाइस जब भी हम जो है तो स्क्रीन पे oil यूज करते हैं तो स्क्रीन पे जो है तो हमें रेनबो रेनबो टाइप से हमें कुछ देखने मिलता है, तो इससे डेफिनेटली हमारी स्पॉटिंग थोड़ी सी डिक्रीज होती है, बट इसको हम काइंड ऑफ में कंसिडर कर सकते हैं येस और नो वाला पॉइंट में। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाए।